Hello friends, once again welcome and welcome back to you all on my YouTube channel. So friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिसंबर 2023 एग्जामिनेशन के बारे में। दिसंबर 2023 में एग्जामिनेशन शेड्यूल आ चुका है और Examination form भी आ चुके हैं। फ़ीस स्ट्रक्चर क्या है, किसको Examination form भरना है, किसको नहीं भरना है, वो सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। सो मेक श्योर कीजिएगा कि आप इस वीडियो को एंड तक देखें और फर्दर अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Instagram handle at the rate RJ shubham Chandel को भी फॉलो कर लें फॉर अपडेट्स। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। सो, अभी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एग्जामिनेशन का जो नोटिफिकेशन आया है यूनिवर्सिटी की तरफ से उसके बारे में, Examination form किसको भरना है। सो, यहाँ पर आप देखिए एग्जामिनेशन शेड्यूल 25 तारीख को रिलीज़ कर दिया गया है, एग्जामिनेशन शेड्यूल 2023-24। सो इस शेड्यूल को हम देख लेते हैं, इसकी पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हैं और पीडीएफ डाउनलोड हो चुकी है। अब पीडीएफ में क्या है एग्जामिनेशन शेड्यूल का दिया हुआ है इन्होंने। सो, यहाँ पर दिया हुआ है कि all it is to inform the candidate that the schedule and last dates for submission of examination form UG PG certificate सभी कोर्सेज के लिए है ये 2023-24 सेशन के लिए, और जो अकेडमिक कैलेंडर है उसके अकॉर्डिंग वो ये है, ये दिया हुआ है इन्होंने। विदाउट लेट फीस है 26/9/2023, 26/9/2023 तक आप लोग जो है वो फॉर्म फिलअप कर सकते हो विदाउट लेट फीस। उसके बाद लेट फीस आपकी लगनी स्टार्ट हो जाएगी 2285 से लेकर के 20,075 रुपीज़ तक आप लोगों की फ़ीस लगेगी लेट फीस, अगर आप इन डेट्स पर नहीं करते। सो आई रिकमेंड यू कि आप 26 तारीख से पहले पहले अपना फॉर्म फिलअप कर लें। इसके बाद है all UG PG regular private use sole candidates का 26 है और इनका बाकी दिया हुआ है यहाँ एलिजिबिलिटी रिपोर्ट वगैरह, तो ये चीज़ आपकी नहीं, बट आपको Examination form ही भरना है। ये है आपका यूजी का, यूजी क्लासेस का, यूजी पीजी क्लासेस का, और इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है इन्होंने एग्जामिनेशन शेड्यूल। अब एग्जामिनेशन शेड्यूल क्या है, तो ये देखिए आप 26 तारीख तक जो है वो फॉर्म फिलअप करोगे, उसके बाद आप लोगों का एग्जामिनेशन शेड्यूल जो है वो पीजी क्लासेस का स्टार्ट हो रहा है। एग्जामिनेशन की इन्होंने डेट दे रखी है और जो यूजी और पीजी का दिया हुआ है इन्होंने सेकंड सेमेस्टर, सेकंड सेमेस्टर का, और ये अभी आपकी जो डेट है exam कब से होंगे 29/11/2023 पर यहाँ पर इन्होंने मार्क किया हुआ है, यानी कि नवंबर में आप लोगों के exam स्टार्ट हो जाएंगे। और एग्जामिनेशन जो है वो डेट चेंज हो सकती हैं अगर हॉलीडेज़ बीच में डिक्लेयर हो जाता है कोई, तो उस हिसाब से ये एग्जामिनेशन डेट्स भी चेंज हो जाती हैं, बट अभी तक जो डेट है वो नवंबर एंड में आप लोगों के exam होंगे। और in case date of date for submission of examination form and fees fall on holiday, the next working day shall be, uh, shall be the last date for submission of examination form. तो ये रूल्स हर बार डिक्लेयर होते हैं, इस बार भी हैं, बट आप लोगों को जो मेन डेट्स हैं वो 26 और 29 याद रखनी है। 26/9 को आप लोगों का लास्ट डेट है Examination form की और 29/11/2023 को आपकी एग्जामिनेशन स्टार्ट होने की डेट है। इसके बाद अब बात कर लेते हैं कि किन कैंडिडेट्स को Examination form भरने हैं। अब भाई Panjab University के जितने भी डिपार्टमेंट और कॉलेजेस होते हैं वो सारे आप लोगों को दो ऑप्शंस देते हैं। कुछ डिपार्टमेंट्स ऐसे होंगे जो आप लोगों से सिर्फ फ़ीस सबमिट कराएंगे और Examination form खुद फिलअप करेंगे। तो वो डिपार्टमेंट सिंपल अपनी वेबसाइट पर नोटिफिकेशन निकालते हैं फ़ीस का और आपको कह देते हैं कि फ़ी पेमेंट कर दीजिए Examination Fees, और आपको एक कोड दे देंगे, उस कोड पर आप फ़ी पेमेंट करोगे और रिसिप्ट जमा करवा दोगे, आपका Examination form भर जाएगा। बट कुछ डिपार्टमेंट आपको एडवाइस करते हैं कि आप लोग खुद अपना Examination form फिलअप कर दीजिए और उसकी कॉपी जो है वो डिपार्टमेंट में जमा करवा दीजिए। सो जो भी आपका डिपार्टमेंट है, अगर आपका डिपार्टमेंट कह रहा है कि आप लोगों को जो है वो Examination form भरना है, सो आपको भरना है। अगर आपका डिपार्टमेंट कह रहा है कि अगर आप लोगों ने सिर्फ फ़ी पेमेंट करनी तो आपको ओनली फ़ी पेमेंट करके उसकी रिसिप्ट जमा करवानी है। सो आप अपने डिपार्टमेंट के अकॉर्डिंग चलिए। जैसा आप लोग पिछले सेमेस्टर में आप लोगों ने किया था, जो सेकंड थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, वैसा ही आपका इस सेमेस्टर में भी होगा, इस ईयर भी होगा। और जो नए बच्चे आए हैं वो अपने सीनियर और डिपार्टमेंट में कांटेक्ट करके पता कर लीजिए कि आपके डिपार्टमेंट में या ओनली फ़ी पेमेंट होती है, Examination form फिलअप कराते हैं। अगर आपको Examination form फिलअप नहीं करना आता तो उसकी भी मैं आप लोगों को वीडियो बता दूंगा। बाकी अगर आपकी कोई और क्वेरी है तो आप वो भी पूछ सकते हैं। Thank you and thank you so much for watching.